शिवराज सरकार की ऐसी कई योजनाएं हैं जो स्वरुजगार और उद्योगों को बढ़ावा दे रही हैं। उनमें से एक योजना प्रदेश सरकार की उद्योग निवेश अनुदान योजना भी है। रीवा की कट्रा मुहला निवासी अभिने गुपता की किस्मत शिवराज सरकार की इस योजना ने बदल दी है। कुरोना से पहले अभिने सप्लाई का काम किया करते थे लेकिन कुरोना काल में उन्हें काफी नुकसान हुआ। इससे उनका गुजर्बशर मुश्किल हो गया। ऐसे मुश्किल समय में मध्यप्रदेश शरकार की मदद से वो ना सिर्फ अपने हालातों से लड़ सके बलकि आज वो एक सफल उद्यमी बन चुके हैं। रीवा निवार्शी हो खौकर करा और तैया क्छ para sir qas nara gap hear he अंude, मुझे मैं पहले सप्लाई काम स्पलाई काम करता था फे आसा गुर्र्णे साक्वट काम करता हूँ जो तिम दिवागों में सप्लाई कोते हो आथ किठा उन्हें किराने मंकाले हो सभնभिथ हैं। प्रॉरोन के समय उसमें सप्लाई हैं प्रॉलम प्रॉब्लम क्रेट ही, इससे हमारे खर्चे निकल पारहे है, जो भी अगरा थे तो अगरा है। फिर मुझे रहा कि मुझे अपना इता काम एक करना चीए। ये ठीटेर काम आज है इकल नहीं है। में तुटका काम करने से यह रहागा कि कोड़ाबुत अपना थर्चे में निकनेंगा और अपना काम पिर्का हो जानेंगा पिस संबन में काक्षु रिसर्च किया मैंने दो जारिकाइस से रिसर्च करते चरते इसके बारे में मुझे पिर्काइस से रिसर्च के बारे में जानकारी दिया तुटकाइस से रिवा में उपर सकते हैं कि रिवा में इसकी डिमांड है इन तर्फिलों के बारे में दिमांड होतकी है तो मैंने वही पीन-चार आई कामों को चूच करने के बाद कि रिए काम को फाइनल किया मसाले का ग्राइंडिंग का काम पैकेजिंग का काम और अपका अस्यल करने का काम प्रदेश शरकार और उद्योग विभाग की मदद से अभिने गुपता ने एक मसाला के फैक्टरी की शुरुवात की इस फैक्टरी से आज अभिने गुपता ना सिर्फ लाखों की कमाई कर रहे हैं बलकि दस दे जादा लोगों को रोजगार भी दे रहे हैं मुझे रहा रहा का क्एंक अट का अब doubt in जनवरी मेरा एक स्टार्ट में थिया तो यह स्पनिंद आस मेरी स्टी ने शाली से यार आरा रही थी लेकिन अब र refuse पर हमारी इन्वाइक यह मेरे पास मार्केटिंग की पीम भी है आलोगर रीबा दिस्टिक्ट मेरा माल है और पबिलिक दिमान भी बनी हुई है मैंने दस लोग को रुज़ार दिया हुआ है जिसमे अपने प्लांट में पांच लोग है प्लांट अपरेशन है उसमें दो लोग है मत्यप्रदेश सरकार के उद्योग निवेश अनुदान योजना के तहट 72 लाग के इस प्रोजेक्ट में 52 लाख रुपए अपने गुप्ता ने लोन लिया इसमें 14 लाख रुपए की सबसीडी भी मिली है यह अजिकरहा में आलक बांडे द्वारा विकाई स्तावित के इनके द्वारा लगवा गये एक करोड रुपए कारण दिया गया है और उत्वोग निवेश अनुदान हमारे हां कि एक स्कीम है जो उत्वोगों को बढ़ावा देने के लिए इंड़स्टी डवलप करने के लिए सासन द्वारा चलाई जा दिया गया है उसमें इनको पंद्रा लाख रुपए का अनुदान स्वेटित किया गया है और उक्तिय अभिनाई गुपता के यहां बनने वाले मसाले की सप्लाई विंद शेत्र में होने लगी है लाखो के ओर्डर एडवांस में मिलने लगे हैं इनके फैक्टरी में हल्दी पाउडर, गरम मसाला, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर के अलावा और भी कई मसाले बनाए जाते है